नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel learning is earning by Prabhash पे। तो दोस्तों, अगर आप बात करेंगे पेटीएम के बारे में तो पेटीएम की दिक्कतें खत्म होने का नाम नहीं ले रही है, क्योंकि आपको पता होगा कि आज STOCK MARKET में रॉकेट बुलिश मार्केट देखने को मिला। अगर आप देखेंगे आपको एकदम रॉकेट मार्केट देखने को मिला, बट स्टिल अगर आप पेटीएम के स्टॉक होल्डर हैं तो आपको पता है कि आपके जो पोर्टफोलियो में आज भी देखिएगा रेड सिग्नल देखने को मिल रहा होगा। तो back to back research analysis आ रहे हैं, बैक टू बैक देखिएगा ब्रोकरेज फर्म्स की रिपोर्ट्स आ रही हैं और उसके बेसिस पे ही देखिएगा पेटीएम में प्रेशर बना हुआ है। और कहां पर देखिएगा ब्रोकरेज फर्म इस पर्टिकुलर स्टॉक को वीक मान रहे हैं, ये आपको पता होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। अपकमिंग टारगेट्स क्या हो सकते हैं ये भी आपको पता होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो इस वीडियो में एक एक करके सारी बात करेंगे, तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। तो, तो दोस्तों अगर आप देखेंगे तो पेटीएम पे बहुत सारे एक्सपर्ट ने देखिएगा टारगेट दिया है और क्या प्रिडिक्ट किया है। अगर देखिएगा यहाँ पे प्रिडिक्शन यही आ रहा है कि अभी भी यहाँ से यानी कि इस पर्टिकुलर प्राइस से, जो कि आप देखेंगे लिस्टिंग प्राइस 1900 के आसपास अगर आप माने तो 1900 से स्टॉक 600 रुपए पे आ चुका है, यानी कि वन थर्ड ऑफ इट्स वैल्यू से भी देखिएगा कम आ चुका है स्टॉक। तो वहां पे भी देखेंगे कि अभी जो टारगेट है फर्दर रिडक्शन किए जा रहे हैं बैक टू बैक। अगर आप चेकआउट करोगे तो अभी यहां से भी जो ब्रोकरेज फर्म है उनका ऐसा मानना है कि स्टॉक में गिरावट देखने को मिल सकती है। तो आप चेकआउट करेंगे यहाँ पे Paytm the Indian digital payment startup, और ये स्टार्टअप ऐसा स्टार्टअप है कि जब देखिएगा डीमोनेटाइजेशन हुआ था तो केवल सिंगल मोनोपोली थी इनकी। पेटीएम करो, आपने गाना भी सुना होगा, तो पूरी तरीके से सिंगल मोनोपोली थी। उसके बाद इतना ज्यादा कंपटीशन आया कि पेटीएम अपने आप को वहां पे देखिएगा सस्टेन करने में थोड़ा सा डिफिकल्टी फेस कर रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं। और जितने भी शेयर होल्डर हैं उनके पर्टिकुलर पोर्टफोलियो में 70% तक की गिरावट हो चुकी है, क्योंकि ये बिगेस्ट एवर आईपीओ था। अगर आप देखेंगे 6 साल में सबसे बड़ा आईपीओ था और प्रीमियम देखिएगा वैल्यूएशन ज्यादा हाई कर रखे थे, यानी कि जो, आ, जो जितने भी प्रमोटर थे उनके पास स्टॉक 1200 रुपए के आसपास था और जो लिस्टिंग हुई थी, जो लिस्टिंग प्राइस रखा गया था वो 2000 से 2100 के आसपास रखा गया था। तो वहीं पर चीजें देखिएगा थोड़ी सी डाउन ट्रेंड में आई, थोड़ी सी निगेटिविटी लेके पेटीएम को फैली और उसके बाद अगर आप चेकआउट करेंगे तो back to back back to back जितने भी, अ, शेयर होल्डर हैं उसमें स्टक होते गए। तो अगर आप देखेंगे since its November market debut has its price target reduce further by and Macquarie, और मैक्वायरी ने ही सारे टारगेट दिए हैं, यानी कि जब पर्टिकुलर स्टॉक लिस्ट हुआ था तब भी देखिएगा मैक्वायरी ने टारगेट दिया था सीधा सीधा 1200 का।
अगर आप देखेंगे 1200 का, और ये टारगेट टच भी हुआ था। अगर आप देखेंगे ये टारगेट हिट भी हुआ था और उसके बाद अगर आपने देखा होगा कि मैक्वायरी ने जितने भी बार टारगेट दिए हैं वो सारे टारगेट हिट हुए हैं। अगर आप देखेंगे analyst who was early predict the company's market trouble, उन्होंने पहले ही सबसे सबसे पहले यानी कि जब भी मार्केट में जैसे ही ये पर्टिकुलर पेटीएम का स्टॉक आया था, सबसे पहला जो ब्रोकरेज रिपोर्ट आया था वो मैक्वायरी का आया था और उन्होंने डाउन ट्रेंड के टारगेट दिए थे। तो अब आपको देखिएगा मैक्वायरी ने कौन से टारगेट दिए हैं, तो उन्होंने अपने टारगेट को कट कर दिया है। यानी कि जो एस्टिमेट था, अभी जब नौ सौ हजार रुपए पे स्टॉक था तो जो एस्टिमेट था वो था सात सौ रुपए का। अगर आप देखेंगे जो प्राइस टारगेट दिए थे सात सौ रुपए के दिए थे, बट स्टिल वहां से भी कम करके चार सौ पचास कर दिए। तो आप समझ ही सकते हो ये बहुत बड़ा फॉल हो जाएगा। लाइक आप दो हज़ार के स्टॉक को साढ़े चार सौ रुपए और भी दो महीने में तीन महीने में, तो ये आप देख, देख सकते हैं कि बिल्कुल भी शेयर होल्डर्स यहाँ पे पूरी तरीके से स्टक हो जाएंगे। और उन्होंने कहा था lower valuation for fintech company globally, he didn't change his earning और revenue estimate for Paytm which he rates underperform the stock rose six three four on Wednesday. यानी कि कल आपको पता है बहुत बड़ी बिकवाली के बाद स्टॉक में एक रिबाउंड देखने को मिला था, लेकिन वो टेक्निकल व्यू था। आपको पता है टेक्निकल वे में कोई भी चीज अगर बहुत ही ज्यादा ओवरसोल्ड कर दी जाती है तो एक रिबाउंड देखने को मिलता है। लेकिन उसके बाद आज मार्केट में तेजी है, बट स्टिल अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो स्टॉक में आपको गिरावट देखने को मिल रही है। Paytm pulled off the largest ever initial public offering in India but has since faced number of challenges. आप देख सकते हैं बहुत सारे चैलेंजेस हैं, बहुत सारे फिनटेक देखिएगा जाइंट मार्केट में आ चुके हैं। उसके बाद जब से आरबीआई ने इनका new business new customer base पे बैन लगाया, फिर उसके बाद डेटा लीकेज की अपडेट आई, फिर देखिएगा ब्रोकरेज फर्म की रिपोर्ट आई, तो इन सब चीजों के बाद इनकी देखिएगा जो पर्टिकुलर, अ, वैल्यूएशन है वो सस्टेनेबल नहीं हो पा रही है, वो सस्टेन नहीं कर पा रही है, वो स्टेबल नहीं हो पा रही है। उसके बाद अगर आप देखेंगे लगातार स्टॉक में गिरावट देखने को मिल रही है। तो पेटीएम में फेस टफ टाइम्स, अगर आप देखेंगे पेटीएम में face tough time ahead, stock brokers recommend stay away from the stock. यानी कि अभी भी जो मैक्सिमम स्टॉक होल्डर हैं, अगर आप चेकआउट करोगे जो मैक्सिमम स्टॉक होल्डर हैं वो अभी भी स्टे अवे कह रहे हैं कि मार्केट में, अ, इस पर्टिकुलर टाइम पर अभी स्टे अवे रहें इस पर्टिकुलर स्टॉक से। तो आप समझ सकते हैं जबकि स्टॉक अपने देखिएगा वन थर्ड वैल्यू से भी कम वैल्यू पे देखने को मिल रहा है। तो आप समझ सकते हैं कि अभी भी कुछ चैलेंजेस बाकी हैं। मैक्वायरी ने चार सौ पचास का टारगेट दिया है, बहुत बड़ा सेल ऑफ हुआ है, आरबीआई ने बैन लगाया है। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए कोई भी बाय की रेटिंग नहीं दे रहा है और सब मान रहे हैं कि अभी पेटीएम के बिजनेस में आगे चल के भी राह इतनी आसान नहीं होगी, उन्हें फ्री कैश फ्लो जनरेट करने में डिफिकल्टी फेस हो सकती है।
So these are the update. ये अपडेट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बैक टू बैक जो आती चली जा रही है। इसमें जब तक कोई भी मैनेजमेंट की तरफ से एक अच्छी कमेंट्री ना हो, सेकेंड चीज क्या हो कि रिजल्ट में वो चीज देखने को मिले, क्वार्टर रिजल्ट में, तब तक आपको स्टॉक में स्टेबिलिटी नहीं देखने को मिलेगी। आज भी देखिएगा मार्केट इतना बेहतरीन मार्केट आपको देखने को मिला, बट स्टॉक देखिएगा फिर से गिरा और यहाँ पे वॉल्यूम आने का नाम नहीं ले रहे हैं। अगर वॉल्यूम नहीं आएंगे आपको पता है तो स्टॉक स्ट्रगल करता रहेगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट है बेस कहाँ पे बन रहा है, चार सौ, पाँच सौ पचास के आसपास। अगर आप देखेंगे सीधा बेस बन रहा है 550 के आसपास, ऊपर की तरफ एक ही रेजिस्टेंस लेके चलेंगे 680। तो इसी रेंज में अभी आपको मार्केट देखने को मिलेगा। फर्दर कोई भी अपडेट आता तो मैं आपको प्रोवाइड करूंगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.